सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताके कोई खबर रहना जाए एजाजुल एसन के सिंगल पेजनेशन लेटर पे अविसली इसक्राइब कोई सब्सक्राइब करें लोग सवालात उठारे हैं कि क्या वजा थी ऐसा क्या हो गया और ऐसे कैसे एगदम से रिजिगनेशन आ गया तो लोग उने काफी तारीफें भी की हैं कि उन्होंने अपना ताइम असर्विस में दिया है वह रही सपोस्परसन लेकिन हम आते हैं उससरफ पहले आप बताएं असद आपका क्या ख्याल है के वहती सुप्राइजिंग था के दो जाज इसराइब उन्हने आगे पीछे ही जाहर है जो खबरें वो तो ये बियान कर रही हैं मुस्टली के जो मजाहर नक्वी साब थे जो ने पहले रिजाइन किया था उनकी वगया से उन्हें ने शुप्रीम जिडिश्रल काउंसल के अंदर जो फिर से उसकी एक कारवाई शुरू होनी थी उसकी उपर उनके दरजा है कि क्योंके जाज जाइन साब जो थे वो काजिवाई इसा जिनकी इसी साल के एक्तूबर के अंदर उन्होंने हट जाना है चीफ जर्सिशिप से तो इनकी बारी थी अब चूंके वो रिजाइन कर चुके हैं और जो इनके इलावा सीनियर मोस्ट जज थे वो भी उनका भी रिटायर्मेंट की जाजेगी तो उसके पीछे रह गए जिस्टिस मसूल अली शाह जो के अब चीफ जर्सिज बनेंगे और उनकी मुदद जो है उसके अंदर भी इजाफ़ा हो गया है वो अब तीन साल के लिए जाज बनेंगे इंटल दी एज़िए जब उनकी रिटायर्म जो परवेजलाई के साथ थी वो यह और उसके साथ साथ एक 2014 का जब यह लौर हाई कोट में थे तो इन्होंने एक नजीर आहमद के नामी शाक्स की बेल भी डिनाई की थी पहले वो मर्डर के लिए अंदर थे पर उनने जब अपना वकील चेंज किया तो उनको बेल मिल गी सो इंट्यूबर काफी संगीन इल्जाम आते हैं और जो जालुज हैसन साथ की कहानी है उसके ओपर थोड़ी दे तक अभी आते हैं अब अक्याली की जरा पॉइंट साथ हैं आप दोनों तो मुझे कॉन्वर्सेशन की टोन्ट से लग रहे हैं काफी उदास हैं मामलाद संज लेक एक फोन कॉल थी अलेजट वो तो जाहर है फवाद चौधरी साब तो कहते हैं कि वह गलत थी वह इस तरह की कुछी चीज फैबरिकेटिड थी लेकिन वह जो भी थी उसमें हमें एक नई चीज सीखने को मिली सो हम क्योंके जेनी तोर पर पसमांदा लोग हैं हमें पेट के बाद एक चीज ये भी आ रही थी कि जी इन्होंने इस लिए ले लिए क्योंके अगर कारवाई चलती और अगर खुदाना खासता उसमें कुछ इस किसम की चीज आ जाती तो फिर इनके जो रिटार्मेंट पर्क्स थे प्रिविलिजिस थे वो शाहिद वापस ले लिए ज अगें इनकी जो सहबजादी हैं उनका मैं देख रहा था कि वो ट्विटर पर बहुत एक्टिव हो गई है और बहुत वोकल हो गई है और जजबाती हो गई है तो मेरे खाल में उसकी कोई जुरूरत नहीं है मतलब वो यह साबित कर रही हैं ट्विटर के ऊपर कि हमारे पास पैसा वैसे ही बड़ा है तो हमें तो जुरूरत नहीं है इस तरह की चीज़ें करने की सो अगें पाकिस्तान में कौन पूछता है पैसा कैसे आया है पैसा आगया तो बस ठीक है आगवास एया तो गट ने लिए लेकिन एक चीज से मैं बड़ा खुछ वही थी कि जस्पिकर कि अगया जाएंगे और जो भी रिजाइन उन्होंने इसकी प्रसीडिक्स नहीं रोकी और मामले की तह तक जाएंगे और ऐलिगेशन को जुस्तरा मरजी है देखा जाएगा कि आ अर दे टूर नॉट और जो भी रिजल्ट होएगा उसके कोडिंगी डिसाइड़ रिटार्म पर तो अफकोर्स इनकी पेंशन होती हैं मगर यह तो आगर देखते हैं कि रिसाइड क्या करता है और इनसेंस असल में जिसतरा इसको मीडिया में पूट्रे किया गया भी तो बड़ी ताजी ताजी चीज है बट उसके अंदर ऐलिगेशन ऐस सच उनकी उपर उस तरह से जै जो नहीं पहले भी इसी चीज़ के उपर एक्स्लूसिफ की थी वो 2019 में एक साकिब नसार बेंच लीड कर रहे थे मैं रूमर्स हैं मतलब उस ख़बार तो रूमर्स नहीं कहेगा उन्हों ख़बार तो कह रहा है यही वज़ा है लकिन जाहर है हम तो बिलकुल यह नहीं कह र लीज कैंसल कर दी वो रिस्टोर कर दी साकिब नसार बेंच ने 2019 के अंदर उस बेंच का ये भी हिस्सा थे थैंउ के अंदर मसला मसला सिर्फ यह थर लीए कि जचस जायता से पहले जो पार्टी थी सके फिसिए इसके इंदर जिसकीस कि धको भाफ यह कारवाई की थी उनके उनके खिलाफ एक किसी भी चीज होने लगी है, स्ट्रीम डिजिशल कांसल के अंदर, तो उनमेंसे एक चीज ये शायद हो सकती है, तो जिसकी वैसे उन्हें प्रियम्टिवली थोड़ा सा अपना रेजिगनेशन की तरफ गही है, लेकिन जाहर है, अगैन, अली की जैसे बात इनिसिंट इनिटिल प्रूवन गिल्टी वाली बात है कि आगे जाके जिस तरह मामलात अनफॉल्ड करेगा, अगर तो करेगा, तो फिर हम देखेंगे, वैसे इस किसम के शोबाद जो जजजसिप की होते हैं, उसके अंदर हमने सियासे दानों में तो काफी देखा है, कि बा अगर कोई मेहनती आदमी इस मुल्क में आया तो जजजसी जाजुलेसन है, वो हर बेंच का हिसा थे, उनके बगहर कोई बेंच तश्कील ही नहीं थे होता, मेरा सवाल यह है कि वायर वी गएंटू कि अच्छा हाई कोट में यह हुआ, उनने यह किया, जब इनकी सेलेक्शन हो रही थी, अपॉर्मेंट हो रही थी, तब यह चीज़ें वर नॉट प्रॉट तो यही तो मसले है, जब उनकी जब वो होर आ रहे थे सुप्रीम कोट में, सो उसके बाद यह राइट जो है, अभी जिस पर हमने देखा है कि पिछले दिनों ईसा साब ने काफी मसला क्रिये की है, और राइटली सो के बेंच बनाने का अगर इख्तियार सोली चीफ जस्टिस के पास होगा, और वो कभी भी किसी भी जज़ को उसमें डाल सकता है, उसमें से निकाल सकता है, वो यह फैसला कर सकता है कि कौन सा केस पहले लगए, कौन सा बात में लगएगा, अब अगर कैस में लगा रहा है यस जस्टिस हाँ को किसी भी और को तो वो क्या कर सकते हैं, तो यह वह वहीं पे है, वह तो मतलब, मतल़ हैं प्यलिक पोरप ए Memo पर जा आपको हर किसम का सवाल पूछे जाता है, जैसके बाकिस ने जसरे जिसले अन度र तो बहुत स्क्रूर्टिर्टिय तो यहांपे मोमन इतनी नहीं होती है कि यह फी सुट्रीम जूशियल काउंसल यह मुहमन और को वक्ला होती है, को वकील होते है जा कि उसके ऊपर किसी किसम की शिकायत करते है उसके बाद फिर बात खुलती है लेकिन इस पात में जरूर attention draw करना चाहूंगी कि एक तो आपके जो peers हैं, CJP and other judges included, एक आपका group है जिसके अंदर benches में कौन से judges आ रहे हैं, कौन से नहीं आ रहे हैं, वो decision CJP ने लेना है, and then जो आपका Supreme Judicial Council है, उसके अंदर भी आपके peers हैं, and deciding matter that is concerning allegations against you. थोड़ा सा ये आपको लगता नहीं कि जैसे एक unbiased सी एक group होनी चाहिए, deciding whether, you know, your those allegations are true or not? बिलकुल होनी चाहिए, और देखें, इतसाब, असले मसला ही है, अगर सियासदान पकड़ा जाए, या सियासदान की किसी किसम की चीज़ की उपर जाम लगा जाए, जैसे पैनेमा के अंदर ये जो जितने नाम लिये जारे हैं, इनमे से दिगर जारे, ये पैनेमा वे भी थ जाज़ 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 साब के त्यार मेंच में थे, लेकिन इनका इतसाब जो है, चूँके मैं वैसी पहले ही जिकर करा था, कि एतसाब बहुत कम देखा गया है, ये आपकी बात बिलकुल बजाए है, इस किसम की कुछ चीज करने चीज़ चाहिए, शायद क्योंके बैक जाज़ साब के साथ जो हो रहा है, उस बद सलुकी के बाएस, उनने ने काई जी कि मैं भी रिजाएन करता हूँ, ऐसे नहीं होता है, खास तो और पर जो मैं शुरू में बात की, एक ऐसा जिस्टिस जो के चीफ जिस्टिस बनने को जा रहा है, तो ऐसी चीज़ पोजिशन यह वो कौन छोड़ता है, अच्छा वैसे इस पे एक रीफ सर्फिस हुई है, वीडियो जो के टोटर वगारा पे चाल रही है, वो थोड़ी सी, हाला कि इसमें कोई ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन मेरे रॉंक्टे खड़े हो गए थे वो जो ब्रो मैंस था ना, वो हर जग सब्सक्राइब करेंगे, पहली इतराज यह होता है, कि इंग्लेंड में जज की जितनी तनखाए है, पाकिस्तान में उतनी नहीं है, अब आप एहतसाब भी करेंगे, कल को कौन जज बनेगा हो, तो बस हर मिटी पाउ करना चाहिए, जज बनते रहेंगे, जज इस रात आते सब्सक्राइब करेंगे, वो जज हैं, ठीक है, इस बात पर हम मिटी, मिटी डालते हैं इस बात को, यहां पर हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद विल बी राइट बैक, विद अलो जनाब, अगली ख़बर की तरफ चलते हैं, पंजाब गवर्मेंट ने एक M.O.U. साइन किया है विद पाकिस्तान वेस्टरन कैनाडा ट्रेर असोसियेशन के साथ, जिसके तुरू हम पाकिस्तानी यूथ को यह इसोसीयेशन हेल्प करेगी तो तो गेट जॉब्स in Canada, पहले को पहले तो पेले घ्टी फिर में तो तो.. अई सर ऐसे नहीं है, इसे नहीं है, मैं जर ब अभी नहीं है, obviously it's an MOU sign just now, अभी तो बहुत, यूथ का मतलब है जवान, आपका भाई जो है, वो ही जवान होता था, अभी तक येस, येस, आप बैठे रहे हैं, थोड़ी से मैस में वज़ात कर दो, फड़ीज एड करें, अच्छा मैंने नहीं तकरीबान आज, चितने लिखी भी थी, जी पाकिस्तान से यूथ कैनेडा जा रहे है, कैनेडा जा रहे है, पंजाब गवर्मेंट ने बहुत बड़ा MOU sign कर ली, अब सब कैनेडा जाएंगे, मसला ये था, ये असल में जो 35th cabinet meeting हुई है, पंजाब गवर्मेंट की, ये उसके अंदर एक कुछ चीज थी जो भी डिसकस होई है, और और भी चीज़ें वो भी बात करते हैं उनकी उपर, लेकिन इस चीज़ की उपर मैंने डेडर लाइन से ज़्यादा तफसिलात मुझे नहीं मिली, कि इसके अंदर एक्शली MOU है क्या, उसमें किस किसम की जॉब्स हैं, उसमें exactly हम किस तरफ ज कैनिड़ा दा जिए कैनिड़ा भाद ही जा, क्या क्यों जा रहे चा हैं, क्यों जा रहे हैं? मुझे कूछ दी नहीं, क्यों बैसे दिखें हैं और सिर्फ बिलिख गृएं बिल मुझे ज़िए उनका कुछ तो बहुतार थोड़ी डिखाई आप बहूज है, लो इसम़से ह। मेरे जानने वाले बता थे कि अमरीका में इसी तरह पुलिटिकल रैली इंग हो रही थी और एक शख्स जो है वोट लेने चाहता था तो उसने आके उस इलाके में वो बोलना शुरू हो गया कि यहां पर फलानी जगह से माइगरेंट्स आते हैं आपनों के हमारे जा रहे हैं औ तो उसको पता नहीं था कि यह मेरा जानने वाले जो हैं यह भी बीच में बैठे में हो जो कि हम पाकिस्तान से आये में तो यह वहां पर शुरू हो गया कि जी आपको नहीं पता जब आपको चाहिए होती है चीप लेबर ताब आप वीजे बांटते हो हमें अब जब हम आग तो इसमें अगर बात होई यह बाहर जाने की दोज़र ताइस वह साल था जिसमें दोज़र पंदरा के बाद पाकिस्तान से जाने वाले लोगों की तदाद सबसे ज़दा थी यह ब्यूर ओफ एमिग्रेशन एंड ओवर्सीज इंप्लॉइमेंट की स्टीटिस्टिक्स हैं थोड़ मैं बताता चलों के आट लाग साथ हजार बंदा जो है वो पाकिस्तान से दोजार तईस में बेरुने मुल गए है काम करने जिसमें से आठ हजार एंजिनियर लगबग आठ हजार कुछ सौ एंजिनियर साथ हजार कुछ सौ अकांटन्स और तीन हजार डॉक्टर्स इन शोबात के अंदर जादा तर लोग गए हैं और इसके साथ साथ यह सारा कुछ जो है आठ इस नहीं को बहुत लोग की होगी यह क्यूंकि इन लोगों को वह जा के ओवर्सीज इंप्लॉयमेंट की बेसिस पे इनको अपने आपको किसी ना किसी अदारे से यहां भी मुंस इसमें जादा खतरनाक बात है वह यह है कि आपने सुन लिया हो कि दुबई में अब पाकिस्तानियों को लेबर वीजा बहुत कम बिल रहा है ना होने के बराबर उन्सकिल्ड वीजा उन्होंने तकरीबन खतम कर दिया है वह क्या रहा है कि यह आपके डॉक्टर एंजिनियर हर तरह का जो दिमाग है यह तो जिनके इनके पास मुआक्व हैं यह शायद यहां भी रहते तो गुजारा कर लेते हैं लेकिन यह मजीद बेटर लाइफ के लिए बाहर जा रहे हैं और वो जो गरीब तबका जिसको बाहर जा के उसकी जिन्दगी बेहतर हो सकती थी वो यहा पहले से बहुत नीचे आजएगी पहले से भी ब्रेंड रेंज इसको कहते हैं और अचीवमेंट यह जो अनाउंस्मेंट की इनोने हर हर तो हर ट्रैवल एजनसी जो है वो यह कर रहे हैं कि वो लोग कोई कैनड़ा भीज रहे हैं हर किसी को मतलब यहां पर तो एवन लोहर श पहले साइन हो था उसकी तस्वीर होती है वो लेना बहुत जरूरी होती है तक तस्वीर नीच चाहिए लिए लिए लगाते हैं तो बहुत मिस्टीडिंग बात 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 यह कोई है कि 24 क्रोड की अबादी में 23 क्रोड 99,000 आप जाना चाहते हैं बार तो अली आप जो इ आप जाने हैं कैनिडा अब आप यही पिषले देड महीना उठाके देख लें जहां जाएं हर बात जो हरी है वह थंड के वाले से पहुत थंड थंड लग रही है स्कूलों के अंदर ठंड लग रही है, अब दफ्तरों में ठंड लग रही है, हर जगा ठंड लग रही है, गैस नहीं है, यह नहीं है, और यह जा रहे हैं कैनिडा, कैनिडा में मुझे बात बताएं, और इसी से मैं आना चाहते हूं एक और बात की उपर, बस अगर आप लोग बहुत सरे लोगों को मैंसे जानता हूझ जब यसी पासपोर्ट मिला वो कहते हैं यहान है और उसकी मेरे कुछ लोगों से सौरी वजवात जो पूछी है वो सिर्फ वजवात मतलब बडी इंट्रिस्टिंग है वो कहे के जी जो लाइफस्टाइल फर्ज करने कुछ लोग यहा मैंने 5-6 साल इतने भी टाइम लगता है कैनिडा, UK, US, यॉरोप का लगता है टाइम, इतने मैंने लगाए, मैं लेके वापस आए. यहां पर लाइफस्टाइल उनको कम पैसों मिल जाता है, इसका मतलब है कि यहां पर चीप लेबर का मतलब का है, कि आप लोगों का इस्तेहसाल करते हैं, ठीक है, तो यह कोई फखर की बात नहीं है, नमबर एक चीज़, नमबर दो चीज़, जिस तरह नहीं कि खुश हम क्यों होते हैं बाहर जाने का मौका मिलते हैं, और मलक क्यों खुश होता है, इनसान तो इंडिविज़ली तो खुश होता है, मलक के लिए, second generation जो होती है, बाहर गई वी, वो इतनी कोई कारामत भी रहती और जो थर्ड जनरेशन वह तो बिल्कुल यूजलेस है मुल्क के लिए लेकिन जो फर्स्ट और सेकंड का जो स्टार्ट उसमें क्या होता है कि वो उनके भाई, बहन, माबाप, रिष्टेदार पैसे बेज़ते हैं अब दुनिया में बज़ए एक है और अहम इस चीज़ का यह पासपोर्ट लेने का जो आप मुझे बता रहे है तो में अग्साइब का आपको पासपोर्ट क्यों चाहिए होगा वोट बी के चलें ठीक है वहां पर आपके यह पासपोर्ट लेने का जो के आपके बच्चों को मिल सकते हैं अब तीसरा जब भी आपको लगे के मामलाद खराब हो रहे हैं आप रोती उठा के तर लिगा जो नहीं और देखें वो अली ने जे जेनरेशन वाली बात की कैनिडा में यह होता है यू के में यह होता है और आपने जो लोग यहां से लाधा टॉपिक है एक्शली जो लोग मतलब यहां से जाते हैं सिर्फ वच्चे हमाँ पैदा करने वो भी एक बात वास टॉपिक है बट चलें अब पासपोर्ट से बतालिक नहीं बड़ी इंट्रेसिंग चीज पर रही थी यह वीजा वीजा रिलेटेड कि जितने मुमालिक हैं जिन्हों ने अपनी दूसरी मुल्कों को को अपनी बनाया अपनी उस आप यह दिखे एक जमाना था कि जब वन दे अराइवड और रुक्मरानी की हमारे उपर और कॉलनी बना ली थी थी यह वहां पर जाने के लिए जो है हमें अलावड है तो गो देर बट उनका हमारा पास वापस आने के लिए उनको वीजा चाहिए अब यह सारी जो आप UK, US आप देख लें, all these first world countries, they build the fact that who decided के उनके पासपोर्ट को जो है इतनी पावर देनी है नहीं लेकिन पाकिसान नहीं पाकिसान नहीं आप हम भी विजा विजा बिलकु रसानी है यह राइग विजा लिए विजा लिए विजा लिए विजा लिए वि मेरे तक्याल में हमारी को पॉलसी नहीं है कोई लेना नहीं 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 यह मैं आपको factually कह सकता हूं अगर हमारी policy होती citizenship की तो जो यहां से एक exodus हो रहा है जो second generation afghanis हैं, so को होती policy तो वो citizen बन चुकी होते है वो तो I believe asylum seekers के लिए separate policy है for refugees यहां से कुछ जाता है कि यहां से कुछ जाता है जाता है कि वहां से कुछ पकस्तानी बनाया है और वो अस तक policy नहीं बनाई और वो असान होनी चाहिए वैसे तो खेर नहीं होगी क्योंकि हम तो वीजा मुशकत से देखते हैं तो नैशनलिटी क इसकी ओपर भी किसे दिन बातों उसकी बज़ए है क्योंकि देखें आपने अभी overseas की बात की कि वहां अली ने का पैसे आते हैं तो इस वैसे हमारी जो state bank से लेके बैंक से लेके हर दारा हर economist जो है वह एक बात पर तफाकिर आया है कि overseas पाकिस्तानी जहां पर बहुत सारे पै environment and economy अंधर इस वैसे हनको dual nationality भी देनी निकलि बातों वहां कि उनको पास nationality हो वी जो थर्ड जन रिखें है वह पौनी ऑपप को भी हो है तो नू के नंको ने ने नाशनलिटी नहीं भी और भी ऌशनलपबें सेंहिंगे में बहले नहीं हो न है और भ्रेक देह भी थ्लिए Welcome back to Bolo Janab Punjab में एक और action लिया जारह है जिसको इस दफा उन्होंने crackdown नहीं का लेकिन CM Nakwee सहाब जो है उन्होंने decide किया है कि हम pneumonia cases के उपर proper data collection करेंगे और जो ब्लाक मार्केट में वैक्सिनेशन बिक रही है उस पर भी क्रैक्डाउन करेंगे पीज असद लेट उस नो मॉर अपने जान को बैठे है बहुत अफसोसना खबर है उसके साथ साथ इसलिए प्राइमरी प्राइमरी जमाद से नीचे वाली जो प्राइमरी और जो आपके लोड स्कूल्स होते हैं उनको चुटियां दे दी हैं मज़ीद आगे क्योंके ठंड जाद है इसकी दो वजवायात हो सकती है एक यह सकती है कि एक आपचिछल श्यूर्टियुच क्रेई चारीत है इसे में माजहममें Have a better सिरु अवैटे समय के साल की प्राइच आपप डिधान वैसरो हमाने साल केसी पटारत तक ऩड़ा the full pot वैकिर से क्रेशोगी साल दिस दिवा वी किया है इस टो ब् तो चौड आप कि ते हम आप ही व्लेट वो वापस लाएं इसके अंदर जी के क्योंकि यहां पर द्वाईयों की जो कीमते हैं वो रेगुलेटिड होती हैं ड्रैप से गवर्मेंट से तो वो कहते हैं जी कि अब हमारे लिए बनाना द्वाईया जो है वो एक महिंगी चीज हो गई है प्राइस आप रिवाईज नहीं क यह भी है दोसे यह कि अब यह वाईरल है तो वाईरल मतलब वह तो हर दफ़ाय बदल जाता है बतों जो उक्छे साल अदे रहे होती है कि अगेन वो वाइरल है उसका शाहिए इस चीज के डिरेक्टली तालुक नहीं है कि आप ठंड कितनी है यह आप अपने आपको कितना कवर कर रहे हो लेकिन जादा जो ठंड से रिलेटेड बिमारी हैं इसके इलावा उसके लिए बहुत जुरूरी है अपने आपको जितने मैं यह सोच रही थी कि जो डिरेक्शन्स दी हैं कि कवर यॉरसेल्फ आप और यह सब कुछ इंग इस पर पूरा एक शो किया था जब तक हकोमत कहेंगी कि हम बताएंगे कौनसी दवाई कितने की बनेगी और अगर फार्मस्योटिकल को लगता है कि इसकी तो कॉस्ट ही उतन इससे जादा है जितने की यह बिक रही है तो वह नहीं बनाएंगे वह सवाब कमाने तो नहीं बैठे है वह असल में बिजनस है यह बड़ी जीवसी बात है कि एजुकेशन प्राइविट है और हेल्थ केर प्राइविट हद तक उसकी उपर गवर्मेंट जो है वह अपना ए तो अगर आप महिंगा हो गया है मारब डॉलर कहां से कहां चला गया है और आपका रॉम मेटेरियलियां बनता नहीं है वह आपने इंपोर्ट करना है इंपोर्ट प्राइस ऊपर चली गी है एक दवाई जो 100 रुपए की थी आपको बनाने में अगर 500 रुपए लग रहे है तो आप बेचेंगे उसको 500 की वो कहते हैं नहीं सौ रुपए की बेचें बीविया गवर्मेंट वाल और रिविजिन्स जो उनकी प्राइसिंग की है यह हमने देखा है उसी शो पर डिसकस किया था कि वो नहीं मानी जाती सो यह सारा मसले और बड़ी आम रोजमरा की जो की तरफ चलते हैं लेसको के ओफिसर्स अपरेंटली अपने ही सोपीस फॉलो नहीं कर रहें और जो भी उनके ट्रांस्फॉर्मर्स होते हैं डैट नीज रिपेरिंग या एनी काड़ वर्क तो यह टेक थेम नौट तो दे लेसको के वर्कशॉस पर प्राइविट मेकानिक्स के पास वो लेके जाते हैं यह सबसे पहले तो मुझे इस खबर में पढ़के जो सबसे हरान कुछ चीज मैंने पढ़ी वो थी सोपीस के लेसको के भी कोई सोपीस होते हैं यह तो एक जीब सी बात है चा मैं क्योंके इस चीज से खुद भी गुजर चुका हूँ मेरा एक ट् transformer अबल से के बहुत होता हे कि transformer हो जाता है जोसे पर बोग प्रैकर लेकर कांप ही हो ठीक है उब हो अप़ लेटेस वहाले पढ़ाये तीम लग सकता हैं हम ठीकर रवागे ले आतें आपके लिए तो यह तो ये बोग सालों और मेरे तक्याल में इससे भी मसला हल नहीं होगा क्यूंकि जो लेस्को की अपनी वरक्शॉप्स हैं उन पे अगर इतना आप लोड डाल जाएंगे तो यह इसी वएसे कि जाते होंगे लेस्को की वरक्शॉप में भी ट्रांस्फॉर्मर लेकिन चूंकि उनके पार लोड इतन और लोड जब भी ऑवरलोड पड़े होगा खराब होने का ख़चा है ऑवरलोड तो होगा हर साल आपकी एनरजी की डिमांड बार रही है वो मल्टिपल रीजन्स की विसे पार रही है एक तो वैसे ही आपकी रेलाइंस ओन एनरजी ज़ादा होती जादी जारी है बिकॉज tech and everything, दूसरा हम बारड़े हैं, अगें ये population management वाली जो चीज है, मतलब 2050 में जाके अंदाजे के मताबिक हम इससे double होंगे, so अगर कोई इसको नहीं देख रहा है, ये जितने हमारे सियासी जो लोग नारे लगाते हैं, कि जी हम economy को ऐसे कर देंगे, हम economy को ऐसे कर देंगे, उनसे कोई एक सवाल भी नहीं करता टीवी एंकर बैठके, कि जी मतलब अबादी को मैनेज किये, बगेर आप कर लेंगे इसको टैकल, क्योंकि अगर कर लेंगे तो उसका कोई तरीका भी होगा, आपने सोचा होगा, वो तरीका बताई दें, वो कुछ सवाल नहीं करता, बस एदर से एक नारा आता है, एक उदर से नारा आता है. जिनके शोप है, हमने आज जिकर के साकिपने सार साब नहीं किया था, और फिर उसके वोपर कुछ नहीं कर पाए. यह तब झाओंगी, हमारे प्लमबर्स, मेकैनिक्स, इलेक्रिशिंस, यह रिली नो हाव तो बिल्ड देर बिजनस. तो यह सिर्फ मसला इस तरह से नहीं है, यह सिर्फ एक शक्स का मसला है. यह खुद ला सकते हैं, ना खुद लगा सकते हैं, लगाना भी लेसको ने है, उसकी मेंटरिंस भी लेसको किये. इस घर में पांच बंदा इस घर में बारा बंदा रहेगा, तो पर एक ही ट्रांस्वर्मर वो सारा नहीं कर सकता, उसके इसलिए उनने काया कि आप एक एक करके हर अपना लगा ले और उसके उपर चलता रहे, यह देखें, यह सारे बिजली वाले, यह कोई ऐसे नहीं है कि बड़ी जल्दी से सौल हो जाएंगे, कुछ हो जाएगा, लेकिन हर चीज को पकड़ेंगे कहीं से उस पर कुछ शुरू करेंगे तो महामलाद बहुते हैं, अगे चलते हैं, वो जो डाइनिंग कार थी हमारी, जो ट्रेंस में जो इंट्रियूस हुई थी, अपेरंटलि उस बड़ी कारवी जो पर चीज को अजा बहुत थी, जो पर बहुत जाएंगे, बधन से जानी नहीं जो आएगे, पर लेकिते हैंने नहीं से तंदूर भी लगावाँ था न अंदर इसलिए, इसलिए तंदूर के उपर सबसे पहले आती हैं, यह जो प्रैसिंग है वो बहुत पाने की डेड़ लीटर की मेंडल बाटर की बोले 300 रप है चिकन कड़ाई 1600 रप है मटन कड़ाई 3500 रप है अज़ देके बात यह है कि नान और रोटी पे तो आप कम्प्लेइन कर सकते हैं मटन कड़ाई तो वैसे भी उतने की है इतनी वहां पे है तो आप क्या चाहते हैं सबसिडाइस करें अचा अब यह जो इतने फूड पारलर में बैठके एक बंदा जा रहा है वह गरीब आप मी तो नहीं हो सकता है तो आपने अमीर आप में को सबसिडी कर देनी है मेरे खाल में ठीक प्राइसे नान रोटी सब्सक्राइब आप मैं भी यह सोच भी थी कि के प्राइसे जेनरली तो यह तो बिल्कुल ठीक है लोग इसलिए रो रहे हैं क्यूंकि इसके अंदर मुलतान कराची की टिकेट जो है इस ट्रेंड की वो 26 रुपे की और उसके एलाबा जो बिसनस क्लास है इसी इंदर बिसनस क्लास है तो दिन में कितने खाने वे यह गटे लगते हैं इस पे मुझी ने पका किते हैं अजुमिंग चलें लेट से कहने का मतलब यह कि टिकेट पच्छे सो की है और कड़ाई पेंतिस सो तो दिन में कितने खाने वह यह कैल कॉलिट कर लिए लेगा बिजिनस क्लास सीट है वह 6,000 रुपेगी टिकेट है सो आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि बिजिनस क्लास ट्रैवल कर रहे है वह 6,000 रुपेगी कि टिकेट लिए जायर अकेला नहीं जा रहा है अगर तो फैमिली साथ है तो फिर वह एक दद अच्छा फैंसी मेल कर सकते हैं और मैं आपको बता हूँ यह 6,300 अलड़डी बता नहीं कितनी को सर्दी सर पढगी है इस दवाा के मामलाथ जो है जैसे हमने पहले बात मेंने बात जिकर किया कि लोग कर देंद है ले तो नहीं कहीं जासे है वैसे तो इसे टेंपरिश तो उसी सेवन डिःवत बंकर दियां वाइं आप रियाक्शन देखें नहीं स्कू खबर में आ रहा है खबरों में कि बहुत थड है और मतलब ड्राइफूट की फरोग जादा हो गई है उनिफॉर्म में रिलैक्सेशन बहुत ज़रूरी थी इन एनी केस थड है या नहीं है खास तोर पे बोर्डर्स के लिए यह जो स्कूल्स होते है जिसमें बोर्डिंग स्ट पेंटी है लेकिन वह की और यह जिए कि अगर आपने आप और आप कवर अप करना है तो आपने घार में जो आप कपड़े पैंते हैं तो कवर अप कुछ जैकेट होगी तोपी होगी स्काफ होगी गलव्ज होगे बाकिछी चीज़ें होगी वह आप पैंगे स्कूल भी आ सक यह त्मांप पुछ पर के लिए इसकूल बंद बंद कर तो यह पंजाब भर करने वामाले एलान ही नहीं लोकल गवर्मन्न्ट इसलिए जरूरी है देकिए रखना की सर्दी जादा है या काम है एक सो साठ स्कूल पंजाब में ऐसा है जो कि बना भी डॉनर्स के पैसों पर और वो बने भी ठीक नहीं, उनकी चते लीग कर रही हैं, उनके बच्चों को ओपन एर में पढ़ना पड़ता है, अब ओपन एर के लिए तो जदा सर्दी है नो, ओपन एर में तो आप हीटिंग भी नहीं कर सकते हैं, अच्छा अगेन, आप उनको फैसला करने देते हैं, उन उनकी एक यूनिफारम पॉलिसी ले के आनी है, क्योंकि किसी जगह पे स्कूल खुले होंगे और किसी जगह पे स्कूल बंद होंगे तो होगा ये कि कुछ बचे कर्रिकुलम में तीन महीने आगे चले जाएंगे, इस मुल्क में साड़े 24 मिलियन बच्चा है जो स्कूल जात हैं उनमें से कोई तीन मेने करिकुलम में आगे होगा या पीछे रह जाएगा उससे क्या फर्क पड़ता है आप ये सारे इंतजामी मामलाथ लोकल गवर्मेंट्स पर छोड़ो ये जो एक सीम आके कहता है और ये पूरे सूबे में यूँ कर दो ये नहीं ये पूरी दुनिया में ऐसे नहीं होता आप कैसे कर सकते हो आपकी उसलिया से बात ठीक है और ये देखें सिर्फ एड़केशन की हर्ट तक नहीं है ये हेल्थ के अंदर भी ऐसे है कि ब्लैंकेट पॉलिसीज का जो सारा चकर है और देखें और स्कूलों की हद तक अगर आप फर्स करें एक बच्चा जो है वो चुटी कर लेता है स्कूल से या चुटी हो जाती है ये टीचर्स को बुला बैठे हैं जिनको उन्होंने फिर भी पे करना है अब ये होता है जी कि इतनी दिर्बांद कर दो अभी ये भी बात चल रही थी हमने शायद इदरी डिसकूस की थी कि जब ये स्कूल अभी खुले हैं बुद को तो ये भी था कि नहीं जी पंदरा तरीक को स्कूल खुले वो तो उन्होंने नहीं किया मेरे ख्यार में प्राइवेट वालों ने का जी हमने सबने त्यारी करके बैठी वे स्कूल खोल दें और लोर क्लासिस की है तक मुझे समझ आती है कि थार्ड़ में उनको ना भेजें बट जो आपकी सेकंड ग्रेड ऑनवर्ड हैं अब उनको ये भी उन्होंने पॉलिसी दे दिया है कि कपड़े अपने उनिफॉर्म चेंज करके आजें तो उनको स्कूल जाना चाहिए और जड़ी की चुटियां आपने जिस दबाद दोग और आपने दोग और आपने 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 देंगे इसला तो आइसला कुछ साहरा बाद स्कूल ही बंद हो जाएंगी Because it's gonna be absolutely dangerous for kids Let's go, let's go, let's finish our show here. Thank you so much for watching us. We will be same time here tomorrow at 11 pm. Take care of yourselves. Allah Hafiz अबर रहना जाए